हाय दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा फ़ोन में आने वाले नोटिफिकेशंस को कैसे बंद करना है। अगर आपके फ़ोन में भी 18 प्लस के नोटिफिकेशंस आ रहे हैं और आप इन नोटिफिकेशंस को ब्लॉक करना चाहते हैं तो आप सही वीडियो पर आए हैं। आज मैं आपको कुछ ऐसी सेटिंग बताऊंगा जिस सेटिंग को करने के बाद आपके गूगल Chrome में नोटिफिकेशंस ब्लॉक हो जाएंगे। जैसे आप उस सेटिंग को करेंगे तो आपके मोबाइल में कोई भी नोटिफिकेशंस नहीं आएंगे। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इसके लिए आपको गूगल Chrome एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। जैसे ही आप गूगल Chrome एप्लीकेशन ओपन करेंगे तो ऊपर आपको रेड मार्क दिखाई दे रहा है, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको ये पॉपअप मिल जाएगा। यहाँ से आपको इस पेज को स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ से आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ से आपको इस पेज को स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है नोटिफिकेशंस, तो इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप उस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं Chrome से मुझे अभी भी नोटिफिकेशंस आ रहे हैं, floating notifications, lock screen notifications. तो यहाँ से आप इन नोटिफिकेशंस को ब्लॉक करने के लिए बस आपको ऊपर के ऑप्शन को ऑफ़ कर लेना है। जैसे ही आप ऊपर के ऑप्शंस को ऑफ़ करेंगे तो आपको गूगल Chrome से कोई भी नोटिफिकेशंस या फिर message नहीं आएगा। तो यहाँ से इस ऑप्शन को ऑफ़ कर लीजिए। जैसे आप इस सेटिंग को करेंगे तो अब आपको कोई भी नोटिफिकेशंस नहीं आएंगे। तो इस तरह आप गूगल Chrome में 18 प्लस के नोटिफिकेशंस को ब्लॉक कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करना और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching it.